नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's vlog पर। दोस्तों, जो मैंने अमराइज लिली के बल्ब लगाए थे उनमें से मैक्सिमम में जो है अब फ्लावरिंग शुरू हो गई है और जिनको फ्लावरिंग इस बार नहीं कर रही हैं वो देखिए सिर्फ पत्तियों वाली ग्रोथ ले रहे हैं। जब भी आप जाइए इनकी बल्ब्स को लेने के लिए या फिर कहीं से भी अगर आप इनकी बल्ब्स लेते हैं नर्सरी से या कहीं से, तो थोड़ा मैच्योर और बड़ी बल्ब लेने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जो बड़ी वाली बल्ब होती हैं इनकी जो मैच्योर हो चुकी होती हैं फ्लावरिंग उन्हीं में होती है। मैंने सिर्फ एक बल्ब लगाई थी कहीं से लाकर और उसके बाद अब देखिए मेरे पास अमराइज लिली के इतने सारे पॉट तैयार हो गए हैं, जिनमें से जो मैच्योर बल्ब थी मेरी उनके अंदर फ्लावरिंग भी आने वाली है। ये देखिए, ये सभी मैच्योर बल्ब हैं जिनके अंदर फ्लावरिंग, ये तीन के अंदर मुझे दिख गई है। हो सकता है इनके अंदर भी हो, लेकिन मैंने जहाँ तक मुझे याद है इनके अंदर जो बल्ब्स डाली थी वो छोटी थी। चलिए इस बार नहीं तो नेक्स्ट टाइम पर ये फ्लावरिंग पर ज़रूर आएंगी। और मैंने इस बार इनको पॉट्स के अंदर डाल ज़रूर दिया है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ जब मेरा ग्राउंड सही हो जाएगा तो मैं इनको ग्राउंड पर डालूंगा। आज की अपनी इस वीडियो के अंदर मैं कुछ ऐसे समर flowering plant के बारे में बात करने वाला हूँ जिनको इस टाइम पर अगर हम लाकर अपने garden के अंदर लगाते हैं तो पूरी गर्मियाँ भर, मतलब गर्मियों के अंदर जब विंटर flowering plant लगभग हमारे garden से चले जाते हैं और तभी से इनके भी अंदर फ्लावरिंग शुरू होती है और नवंबर तक ये खूब अच्छे से फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम ऐसे ही कुछ flowering plant को कवर करने वाले हैं जिनके अंदर ये अभी गर्मी, मतलब ये मार्च अप्रैल का जो टाइम है तभी से फ्लावरिंग शुरू होगी और नवंबर तक खूब अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। अभी हम नर्सरी जाएं और इनके पौधों को लाकर जो है अपने garden के अंदर ऐड कर सकते हैं। सबसे पहला प्लांट जो आप लोगों के सामने है ये है बिंका का, जिसे सदाबहार के नाम से भी जाना जाता है। इसकी देशी वैरायटी जो होती है वो अक्सर ही लोगों के garden के अंदर दिख जाती है, लेकिन यहाँ पर आपके सामने जो है ये हाइब्रिड वैरायटी वाले हैं। इनके अंदर बहुत सारे कलर ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे। यहाँ पर ये पिंक है, ये वाइट है, ये पर्पल है और भी बहुत सारे कलर इनके जो है आपको देखने को मिल जाएंगे। ये मेरी जो है शिमला मिर्च का जो प्लांट है, नेक्स्ट ईयर भी इसमें काफ़ी सारे शिमला मिर्च लगे थे और इस बार भी काफ़ी सारे शिमला मिर्च इनके अंदर फिर से लग गए हैं। और धीरे धीरे करके इनके अंदर जो फ्लावर्स आ रहे हैं सभी फ्रूट्स में कन्वर्ट हो ही रहे हैं। अगला प्लांट जो है यह है लेंटाना का। लेंटाना में भी आपको कई सारे कलर ऑप्शन मिल जाएंगे और ये समर का बहुत ही खूबसूरत flowering plant है। इसके अंदर भी जब फ्लावरिंग शुरू होती है तो फिर नवंबर में या फिर ठंडियों में भी आप लोगों ने देखा होगा मेरे लेंटाना के अंदर फ्लावर्स आ ही रहे थे। तो बहुत ही खूबसूरत समर flowering plant है ये। अगला प्लांट जो है ये है मोगरा या बेला का। ये सिंगल पेटल है, मेरे पास डबल पेटल वाला भी है जो उस पॉट के अंदर लगा हुआ है जिसमें कोलियस लगा हुआ है, उसको मैंने बड़े पॉट के अंदर लगा दिया है।
तो बेला और मोगरा भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आप नर्सरी जाइए, मैं जनरल प्लांट्स जो हैं जिनकी आप आसानी से केयर कर सकते हैं उन्हीं के नाम बता रहा हूँ। तो बेला और मोगरा को भी लाकर आप इस समय अपने garden के अंदर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद कुछ बल्ब वाले पौधे जैसे अमराइज लिली है, तो उसके अंदर तो फ्लावर्स आके रुक जाते हैं, मतलब अभी आएंगे मार्च अप्रैल में, उसके बाद फिर अगर नहीं आते हैं तो फिर फ्लावर्स आएंगे भी नहीं। लेकिन ये रेन लिली और रजनीगंधा ऐसे हैं कि जिनके अंदर अगर बल्ब आप लाकर लगाते हैं तो ये खूब अच्छे से फ्लावरिंग जो है वो करेंगे नवंबर तक या फिर अक्टूबर तक, जब तक सर्दियाँ थोड़ी शुरू कम होती हैं और बारिश इनको मिलती रहती है, बारिश का पानी मिलता है, या फिर गर्मियों में भी जो है जब बारिश नहीं भी हुई रहती है फिर भी ये खूब अच्छे से फ्लावरिंग करती हैं। तो अभी आप इनके बल्ब्स को लाकर अपने garden के अंदर ऐड कर सकते हैं। अगला प्लांट है एक्जोरा का। एक्जोरा के अंदर भी बहुत सारे कलर ऑप्शन आप लोगों को मिलेंगे। अब मेरे प्लांट के अंदर देखिए बडिंग शुरू हो गई बहुत अच्छे से। इसमें आपको वाइट, रेड, पिंक, ऑरेंज अलग-अलग ऑप्शन जो है वो मिलेंगे। अगला प्लांट जो हम लोगों को ज़रूर लगाना चाहिए, ये वास्तु के हिसाब से भी एक शुभ पौधा है, यह है अपराजिता का। अपराजिता में आपको नीले रंग में single petal, double petal, pink, white बहुत सारे कलर ऑप्शन मिलेंगे। मेरे पास भी इनका जो है वो वाइट कलर है, लेकिन अभी वाइट कलर को मैंने पॉट के अंदर नहीं डाला है। इसके बाद गुड़हल की अलग-अलग वैरायटीज आती हैं, जैसे कि ये आपको दिख रहा है, ये गुड़हल की देशी वैरायटी है और मल्टीपल पेटल के फ्लावर्स इसके अंदर जो है आते हैं। इसको मैंने जो है एक प्लास्टिक बकेट के अंदर जो है वो लगा रखा है। और इसके अलावा मेरे पास गुड़हल के बहुत सारे पौधे हैं, लगभग 24 गमले होंगे यहाँ पर। ये सारे हाइब्रिड वैरायटी के हैं। इनमें से मैक्सिमम जो है मैंने 3-4 तो खुद cutting से तैयार किए हैं, कुछ ऑनलाइन मैंने मंगाए थे और उसके बाद कुछ ऐसे हैं जिनको मैंने नर्सरी से लिया था, लेकिन अब ये धीरे-धीरे करके ग्रोथ पर आ रहे हैं। अगला पौधा जो मैं आप लोगों को ज़रूर सजेस्ट करूंगा लगाने के लिए, यह है टिकोमा का। टिकोमा के अंदर भी खूब फ्लावरिंग होती है समर के अंदर। मेरे वाले प्लांट में भी देखिए फ्लावरिंग शुरू हो गई है और अभी ये इनिशियल स्टेज पे हैं। जल्द ही मैं इसके ऊपर वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि इसको किस तरीके से खाद वगैरह देकर हम फ्लावरिंग के लिए तैयार कर सकते हैं। अगला प्लांट जो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा यह है श्रावणी का, जिसको प्राइड ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। श्रावणी के अंदर भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। मेरे प्लांट में भी देखिए कलियां बन गई हैं। श्रावणी जैसा इसका नाम है, लोग सोचते हैं इसके अंदर सिर्फ सावन में फ्लावर आते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। नवंबर तक ये खूब अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं, अप्रैल से शुरू होकर। अगला पौधा है मधुकामिनी। मधुकामिनी के अंदर भी खूब अच्छे से फ्लावरिंग होती है और बिल्कुल बेला और मोगरा के जैसे इसके अंदर फ्लावर्स के अंदर भी जो है बहुत ही अच्छी महक भी होती है। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसको भी लाकर हम अपने garden के अंदर इस टाइम पर ऐड कर सकते हैं।
और अगर ढेर सारी फ्लावरिंग पानी है, फ्रेगरेंस तो नहीं होता इनके फ्लावर्स के अंदर, और देशी वाले के अंदर होता भी है, लेकिन उतनी प्लीजेंट फ्रेगरेंस नहीं होती है। कनेर का पौधा जो है, इसमें भी हाइब्रिड और देशी वैरायटी दोनों मिल जाएंगी आप लोगों को। तो अभी मेरे कनेर ने मैंने प्रून कर दिया था, हार्ड प्रूनिंग की थी इसकी, तो ग्रोथ शुरू किया है। ग्राउंड पर जो लगे हैं उनके अंदर तो फ्लावर्स आ रहे हैं, लेकिन ये पॉट के अंदर जो लगा है अभी ये फ्लावरिंग नहीं कर रहा है, लेकिन जल्दी ये फ्लावरिंग पर आ जाएगा। तो कनेर में भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप कनेर को लाकर इस टाइम पर garden के अंदर ऐड कर सकते हैं। रोज़ की क्या ही बात करूँ, काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर इस स्पाइडर माइट्स का अटैक हुआ था, लेकिन इसके ऊपर जब मैंने ओमाइट्स का स्प्रे किया तो वो गायब तो हो गए, लेकिन पत्तों को बहुत ज़्यादा नुकसान उन्होंने पहुंचा दिया है। इसमें भी बहुत सारे ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे। ये मेरा रेड कलर का बिल्कुल छोटे-छोटे से फ्लावर्स आते हैं इसके अंदर, लेकिन बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं। और मैं सोच रहा हूँ दोबारा से इनको खाद दे दूँ और सारे फ्लावर्स को जो है कट कर दूँ, क्योंकि मैंने बिल्कुल धूप में रख दिया था इनको आ, दवा डालकर, ओमाइट्स का स्प्रे करके, तो ख़राब हो रहे थे ये। देखिए कितने बड़े-बड़े साइज़ के फ्लावर्स ये आ रहे हैं बिल्कुल, लेकिन पत्ते जो हैं इनको, इनके जो हैं माइट्स ने पूरी तरीके से ख़राब कर दिए। तो बहुत अच्छा ऑप्शन है आपका जो है ये रोज़। रोज़ की भी अलग-अलग वैरायटीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी, कलर ऑप्शन की भरमार होती है इनके अंदर। तो रोज़ को लाकर हम अभी इस टाइम पर अपने garden के अंदर ऐड कर सकते हैं। लगभग जितने पौधे मैंने आप लोगों को बताए हैं वो हमें इस टाइम पर ही नर्सरी के अंदर सस्ते और अच्छे दामों पर मिलेंगे। उसके बाद ये आपका चांदनी का single petal, double petal, variegated, अभी इसके अंदर फ्लावर्स तो नहीं आए, लेकिन ग्राउंड वाला मेरा जो है वो पूरा तरीके से फ्लावर्स से भर गया है। तो ये भी आप इस टाइम पर अपने garden के अंदर लाकर ऐड कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा फूल चाहिए तो। फ्रेगरेंस नहीं होती इनके अंदर। अगला ऑप्शन बोगनविलिया का है। बोगनविलिया भी मेरे पास देखिए ये दो प्लांट ये हैं, एक ये जो मैंने बोनसाई में तैयार कर रहा हूँ ये है, और मैं जो नर्सरी से लेके आया हूँ अभी मैंने उनको रिपोर्ट नहीं किया है। अगले प्लांट जो हैं आपके पास जो अच्छा ऑप्शन बन के आते हैं ये हैं एलमंडा के। एलमंडा की क्रीपर वैरायटी है ये दोनों जो यहाँ पर रखी हुई हैं, और बुश वाली जो है वो देखिए मैंने अभी प्रून करके छोड़ा हुआ है, अब धीरे धीरे करके ग्रोथ ले रही हैं। तो ये अलमंडा भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, इसको भी इस टाइम पर हमें अपने garden के अंदर लाकर ज़रूर ऐड कर लेना है। ये देखिए पर्पल कलर के हिबिस्कस का प्लांट है और छोटे से ग्रो बैग के अंदर लगा हुआ है। और ये मैंने cutting लगाई थी आपके चंपा की, मैंने पिछले साल ही ला के इसको लगाया था। तो अभी फ्लावर्स ये पहले दे रहा है, लेकिन पत्तियां जो हैं वो नीचे से अब पत्तियां भी निकल रही हैं, इसको भी मुझे जो है रिपोर्ट करना है। तो ये हैं वो प्लांट जिनको इस टाइम पर हम अपने garden के अंदर लगाकर ढेर सारी फ्लावरिंग जो है गर्मियों में भी ले सकते हैं। काफ़ी सारे फ्लावर्स आप लोगों को नज़र आएंगे इस पूरे एरिया के अंदर गर्मियों के अंदर, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे flowering plant जो हैं इस टाइम पर लाकर ऐड कर दिए हैं। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.